क्या आपने कभी खौलते हुए तेल में रात के बचे हुए बासी रोटी को डाला है? अक्सर रात के बचे हुए बासी रोटी को लोग फेंक देते हैं या फिर जानवर को खिला देते हैं। लेकिन आज मैं बासी रोटी का एक ऐसा ट्रिक बताऊँगा जिसके हेल्प से आप एक ऐसा मज़ेदार चीज़ बना पाएँगे जिसको खाने के बाद आप सोचेंगे कि मुझे ये पहले क्यों नहीं पता चला। शायद आप पहले किसी होटल या रेस्टोरेंट में ये ज़रूर ट्राई किया होगा, लेकिन आपको ये नहीं पता होगा और ना ही उन लोग आपको बताएँगे और ये तो बिल्कुल भी नहीं बताएँगे कि रात के बचे हुए बासी रोटी से बनाया हुआ चीज़ है। तो आपको मैं अब बिल्कुल शुरू से बताऊँगा कि इसको कैसे बनाना है, लेकिन उससे पहले आप लोग कमेंट में ज़रूर लिखिए आप लोग ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं और हमारे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करिएगा। अब देखिए, सबसे पहले आपको एक कढ़ाई ले लेना है और उसमें तेल डाल लेना है, चाहे रिफाइंड डाल लीजिए चाहे देसी घी डाल लीजिए, उसको पूरा खौलने देना है। खौलने के बाद उसमें रात का जो बचा हुआ बासी रोटी है, एक दो तीन चार जितना बनाना चाहे उतना डाल लीजिए और ध्यान रखिएगा रोटी को बिल्कुल चुरचुरा कर देना इस तरह से लाल। और इसको ना एक प्लेट में निकाल लीजिए और प्लेट में निकालने के बाद इसको ठंडा होने देना है। और जब ठंडा हो जाए तो आपको क्या करना है, इस तरह से रोटियों को छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लेना है। मतलब ऐसा भी नहीं कि बहुत छोटा-छोटा, एक रोटी में आठ दस पीसेस तोड़ो तो भी चलेगा। अब रोटी जब टूट जाए और ये तो ठंडा हो गया ऑलरेडी, अब आपको ले लेना है एक मिक्सी जार और मिक्सी जार में इन सभी रोटियों के टुकड़ों को डाल देना है और हमें ना एक इसका चूरा पाउडर बना लेना है। अब देखिए, आपका मन में ये आ रहा होगा कि इसको हम लोग ऐसे भी रोटियों को पीस के चूरा बना सकते थे, लेकिन ये बिल्कुल नहीं। अगर आप डायरेक्टली रोटी को, बासी रोटी को इस तरह से पीसोगे तो ये चूरा नहीं बन पाएगा। अब देखिए, जब चूरा बन जाए, पाउडर बन जाए रोटी का, तो इसमें आपको एक कप के करीब आपको सूजी मिक्स कर देना है। कच्चा सूजी डायरेक्टली मिक्स कर दिए चाल के, और मिक्स करने के बाद अब क्या करना है, आपको फिर से एक कढ़ाई धो के बिठा लेना है और बिल्कुल साफ कढ़ाई बिठाइए और इसमें आप डाल लीजिए चीनी। चीनी हमने यहाँ पे एक कप लिया है, तो एक कप चीनी को क्या करना है, इसमें कोई पानी वगैरह मिक्स नहीं करना है, ठीक है। इस चीनी को आपको यहाँ पे कैरमल करना है, यानी कि चीनी को ऐसे ही आपको आग में चला चला कर इसको गीला करना है, यानी कि खराना है इसको, ठीक है। तो इसको आपको क्या करना है, देखिए इस तरह से मेल्ट होता जाएगा। बस आपको एक चीज ध्यान रखना है, चीनी को कंटिन्यूअसली चलाते रहना और चलाते चलाते एक टाइम ऐसा आएगा जब ये रेड कलर का हो जाएगा, गुड़ का जैसा हो जाएगा। लेकिन आपको यहाँ पे चलाना बिल्कुल भी बंद नहीं करना है। अगर आप चलाना बंद कर दोगे तो ये नीचे से जल जाएगा। तो देखिए, जब इस तरह से लाल हो जाए तो अब आपको क्या करना है, एक गिलास यहाँ पे लगभग ढाई सौ ग्राम दूध लेना है और दूध को इसमें इसमें डालने के बाद चलाते रहना है इसको कंटिन्यूअसली। इस चीज़ को खास ध्यान रखना है। और देखिए, जब कलर ये दूध इसमें डालोगे ना तो दूध का कलर बिल्कुल चाय का जैसा हो जाएगा। लेकिन अभी आपको यहाँ पे मीडियम फ्लेम करके इसको कंटिन्यूअसली चलाना है। और ये जो गुड़ का तरह दिख रहा है यानी कि चीनी है, तो इससे आपको डरना नहीं है कि ये गलेगा नहीं, ये चलाते रहोगे तो ये पूरा गल जाएगा। अब इस स्टेज में जो हमने चूरा पाउडर बनाया था बासी रोटी का, उसको इसमें डाल देना है और डालने के बाद आपको जिसका फ्लेम है उसको मीडियम रखना है और इसको कंटिन्यूअसली चलाते रहना है।
अब देखिए आपको यहाँ पे लग रहा होगा कि ये एक हलवा बन गया, लेकिन आपको हलवा नहीं बनाना है, अभी काम बाकी है, अभी तो कुछ भी नहीं हुआ है। अभी देखते रहिए आप लोग, हलवा का फॉर्म में लगेगा, लेकिन इसको कंटिन्यूअसली आपको चलाते रहना है। चलाते जाइए चलाते जाइए, नहीं तो नीचे से ये चिपक जाएगा। अब इस स्टेज पे आपको क्या करना है, यहाँ पे दो चार चम्मच देसी घी आप यूज कर सकते हैं या फिर थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। देसी घी से इसके अंदर एक बहुत बेहतरीन सा अरोमा आ जाएगा। अब देखिए देसी घी डालने के बाद भी इसको कंटिन्यूअसली चलाना है। आप चाहो तो मीडियम फ्लेम या फिर लो फ्लेम दोनों ही इस्तेमाल कर सकते हो। अगर नीचे से चिपकने लगे तो फ्लेम को लो कर दिया करो, अगर फिर से छोड़ दे तो आप मीडियम कर दिया करो। अब देखिए कंटिन्यूसली जब चलाते रहेंगे तो इसका कलर जो है थोड़ा सा आपको डार्क दिखने लगेगा। और इस स्टेज पे आपको यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल करना है, अगर है काजू, किशमिश, पिस्ता, बादाम जो भी है उसको एकदम महीन महीन बारीक सा कट कर करके इसको इसमें मिक्स कर देना है। और देखिए हमने जितना कट किया था सारा इसमें नहीं डाला है, अभी बचा कर थोड़ा सा रखा है, वो एंड में भी हम लोग इस्तेमाल करेंगे। अब देखिए ड्राई फ्रूट डाल के आप जैसे चलाते जाएंगे इसको तो ये ना इसका थिकनेस बढ़ता जाएगा और एक थोड़ा सा चिपचिपा सा होता जाएगा। तो ये चीज़ एकदम ज़रूरी है कि ये थोड़ा टाइट होता जाए और थोड़ा सा चिपचिपा सा होता जाए। देख सकते हैं बिल्कुल हलवा का जैसा लग रहा है, लेकिन अभी थोड़ा सा और टाइम इसमें लगेगा, थोड़ा कसर रह गया है। अब देखिए हमारे ये फाइनली बन के तैयार हो गया। तो देखिए इस तरह का कुछ दिखेगा। अब आपको कोई एक प्लेट ले लेना है। अगर प्लेट आपके पास केक टीन है तो केक टीन भी ले सकते हैं। उसके अंदर घी या फिर तेल से ग्रीसिंग कर दीजिए, या फिर बटर पेपर वगैरह है तो वो भी आप लगा सकते हैं। उसके बाद प्लेट में इस तरह से डालने के बाद हमारे पास केक टीन नहीं था, बटर पेपर भी नहीं था, तो हमने एक प्लेट लिया है और इसमें घी लगा के पूरे घी घी कर दिया है और इसमें हमने इसको रख दिया है। रखने के बाद इसको क्या करना है, गर्म ही है, अभी हाथ से हल्का हल्का लगा के आपको इसको सेट कर लेना है। हम यहाँ पे एक स्क्वायर शेप दे देंगे और थोड़ा सा मोटा सा शेप आपको यहाँ पे दे देना है, ठीक है। अब देखिए कुछ इस तरह से शेप देना है। उसके बाद जो ड्राई फ्रूट्स हमारा बचा हुआ था ना, उसको हम लोग यहाँ पे हल्का हल्का सा डाल देंगे और डालने के बाद ना ड्राई फ्रूट्स हल्का सा आपका हाथों से इसको प्रेस कर देना है, क्योंकि अगर आप प्रेस नहीं करोगे और आप ये इधर उधर रखोगे तो इसमें से ड्राई फ्रूट्स गिर जाएगा, तो आपको प्रेस कर देना है। अब प्रेस करने के बाद क्या करना है, अब ये हमारा बन के तैयार हो गया। इसको फ्रिज में हमें रख देना है कम से कम डेढ़ से दो घंटे के लिए सेट होने के लिए। अब देखिए डेढ़ दो घंटे के बाद ये बिल्कुल टाइट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, एक चाकू ले लेना है, चाकू या फिर कटर कोई भी ले लीजिए, और उसके बाद इस तरह से पीस पीस में आप इसको कट कर देंगे। तो देखिए ये कहीं ना कहीं आप ऑलरेडी खाए होंगे, इसका टेस्ट जो है ना बिल्कुल चॉकलेटी सा लगता है, यानी कि चॉकलेट केक भी बोल सकते हैं इसको। मिल्क केक तो बिल्कुल भी नहीं बोलेंगे क्योंकि इसमें जो थोड़ा सा कॉफ़ी कॉफ़ी का टेस्ट आता है। तो देखिए इस तरह से आप पीसेस पीसेस इसमें से निकाल के आप सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, पेज को फॉलो करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा।